नमस्कार सातियों मैं आपका दोस्त लेखक बिजनेस कोच डॉक्टर विच्वल पाटनी बोल रहा हूँ इस सब्ता ऐसा क्या हुआ कि पूरी दुनिया में हलचल मज गई है अच्छे यहीं मैं आपसे पूछू हूँ कि आपके हिसाब से वर्ल्ड का सबसे रिस्पेक्टेड ब्रांड कौन सा है सबसे स्टाइलो ब्रांड सबसे प्रेस्टीजियस ब्रांड तो शायद आप में से अधिकांश लोग एपल का नाम जरूर लेगे तो एपल के फाउंडर स्टीव वोजनियाक ने ऐसा क्या कह दिया कि भारती इस टालवाट्स हिल गए स्टीव वोजनियाक ने कहा इंडिया के लोगों के सक्सेस का माइना ही अलग है यहां के लोगों का सक्सेस का आर्थ यह अच्छे से पढ़ाई करो कैसे भी करके एक अच्छी सी नौकरी करो शादी करो हो सके तो एक मर्सडिच खरीद लो और इतना ही ओवर ओल मिलाके इनके सक्सेस का पैरामिटर है साथियो जैसे ही स्टीव वोजनियाक ने कहा पूरे ट्विटर पर वार चड़ गया टॉप के इंडियन लोग रिप्लाई करने लग गए और स्टीव जॉब्स ने एक कतम और आगे बढ़के ये भी कह दिया कि इंडिया में इनोविशन होई नहीं सकता उन्होंने कहा इंडिया की जो बड़ी आईटी कंपनी इन्फोसीस है वो भी एक सीमा के परे नहीं जा सकती वो भी इनोवेट नहीं कर सकती और प्रश्न ये उठता है कि सबको इतना इरिटेशन क्यों हो गया इस्टीव वोजनियाक की बात पर इस्टीव वोजनियाक के कुल संपत्ती 649 करोड किये और उसका जवाब किस ने दिया आनंद महिंद्रा ने जिसकी संपत्ती 10,000 करोड किये आनंद महिंद्रा ने इस्टीव वोजनियाक से कहा आप अगली बार आईए सुर बदलेवे मिलेंगे लेकिन प्रश्ण ये है क्या इस्टीव वोजनियाक ने जो कहा वो सच है क्या हम भारतिये पढ़ाई के नाम पर सिर्फ एक अच्छी नौकरी के लिए पढ़ाई करते हैं सिर्फ क्लास में नंबर स्कोर करने के लिए पढ़ाई करते हैं यदि मैं यहाँ आज आपसे कहूं कि इस्टीव वोजनियाक ने कुछ गलत नहीं कहा तो शायद आप में से कुछ लोगों को बुरा लग जाए लेकिन मैं आज आपसे प्रश्न पूछता हूं आपका बच्चा जिस स्कूल में पढ़ता है वहाँ क्या चीज का वार है क्या एक एक नंबर का वार नहीं है आपका बच्चा स्कूल में डाट नहीं खाया जब उसके नंबर कम आए क्या आपके बच्चे ने कभी कोई तोड़ फोड़ कोई नहीं चीज क्रियेट करने की कोशिश की तो उसको सराना मिली या बदले में पेरेंट्स को बुलाया गया कि देखो आपका वच्चा क्या करता है साथियो हमारे इंडियन स्कूली सिस्टम में एक्स्प्रिमेंट और रिसर्च के लिए कोई जगा नहीं है यहां तक कि टीचर ने जो अंसर शिखाया है उसकी जगा आपने दूसरा अंसर लिख दिया तो टीचर आपकी क्लास ले लेगी कि क्या कहीं ट्यूसन जा रहे हो या किसी दूसरी बुक से पढ़ रहे हो या ज़्यादा होश्यार बनते हो जो मैंने पढ़ाया वो नहीं लिख सकते यहाँ पर कोई अभिव्यक्ति की स्वतंतरता या आईडियास की स्वतंतरता जैसा कुछ है ही नहीं इस देश की स्थिति ऐसी है दोस्त कि यदि केस स्टड़ी की जाए तो इंग्लीश जो पढढा रहा है इसा ही ही और विसको खी स्कूल में उसको खुद इन आती है उसको भूट के बच्चा इसक्राइत हो आपका बच्चा स्कूल में पढ़ता होगा हम सब के बच्चे तक कुम बढ़ते हैं आज स्कूल में जो craft का assignment मिलता है वो कौन करता है क्या आपको लगता है बच्चा करता है गलत या तो वो उसकी मा करती है या उसकी बड़ी बहन करती है या हर शहर में धेर सारे essay agencies खुलेवे हैं essay artists बैठे जिनको पता है स्कूल में किस class वालों को क्या जमा करना चाहिए मजे से 1000 रुपए चार्ज करते है माएं उनसे बनवाती है और ले जाके स्कूल में सम्मिट कर देती है हमारे देश की creativity है मैं आज यहां खड़ा हूँ मैं क्यूँ पता है स्कूल में कुछ दिन पहले कुछ पदों के लिए इंटर्वियू हुए जिसमें प्यून के पद के इंटर्वियू के लिए कई MA और कई MCOM लोगों ने अपलाई किया और बुलते वक्त मेरे को पीड़ा है था पीड़ा जब मैंने उसको मना किया तो वो मुझसे कहता है कि सर उपर भी नौकरी नहीं मिलेगी नीचे भी नौकरी नहीं मिलेगी तो क्या करेंगे हमारे देश की स्थिती ऐसी है कि 12th क्लास में पढ़ने वाले को DD बनाना नहीं आता चेक साइन करना नहीं आता वो पोश्ट आफिस में जाके एक छोटा सा प्रोसेस नहीं कर सकता कई बार यह सम्मा हुए कि उसने बैंक तक में कदम न रखाओ यह कैसी एजुकेशन विवस्था है जो फेल होने की इजाज़ती नहीं देती जो प्रयोक करने की इजाज़ती नहीं देती कुछ दिनपूर फ्लाइट में मैं जो अमेरिका का एक प्रफेसर मिला वो कहता है हमारे बच्चा स्कूल पास होते होते हैं और फास सेकेंड यूजी तक आते आते वो कई बार अपने बिजनेस शुरू करके फेल हो चुका होता है और हमारे बच्चा ग्रेजुएट होते तक भी मा के पल्लू से बंदा हुआ रहता है वो कहते हैं हमारे बच्चा कपड़ा दो लेता है हमारे बच्चा फील्ड वर्क कर लेता है हमारे बच्चे को गाडणिंग आती है हमारे का बच्चा मशीन सुधार लेता है हमारे का बच्चा एडवेंचर कर लेता है हमारे को बच्चा क्या करता है कुछ नहीं करता क्योंकि उसके घर वाले हर चीज उसको मैनेज करके देते हैं एक तरफ घर मैनेज करके देता है दूसरी तरफ स्कूल प्रयोग नहीं करने द जाएगा पढ़े लिखे Unemployable लोगों का देश और मुझे याद पढ़ता है कुछ साल पहले नासकाउम के जो हेड थे उन्होंने एक बयान दिया था इंडियन यूथ हार अनेंप्लाएबल हम डिगरी धानी हैं लेकिन हमें आप रोजगार निए सकते क्योंकि हमको एक एप्लिकेशन लिखना नहीं आता हमको टैपिंग निया आती हमको ठीक से इंग्लिश निया थी हमको ठीक से हिंदी निया सकती हम ऐसे विची त्रियोग में जहाँ पर टियर टू, टियर त्री सिटी के बच्चे को अब ने इंग्लिश भी नहीं आती ठीक से, और वो हिंदी में भी 77, 68, 85 नहीं बोल सकता, वो खतम हो गया हो ना इधर करा, ना इधर करा, तो अब क्या करें, देश को कलरको का देश बना दे, अब क्या करें, और जिस प भड़ी कंपनी में वो सोचने का एको सिस्टम मिला, तब जाके सत्या नडला सत्या नडला बने और इंद्रा नूइ, इंद्रा नूइ, इंद्रा नूइ by ने, यह तो आप हरम खुश होने के लिए बहारतिये मूल के, होते रही हे खुश, लेकिन वही सत्यान अडला में रहते तो निपड़ जाते हो वह इंद्रान हुई इंदुस्तान में रहती तो आदे समय वो घर में बच्चों को बैलेंस करने में उसके वाद समाच को बैलेंस करने में उसके अद्वर्क प्लेस को बैलेंस करने में खतम हो जाती यह इंडिया है क्या हम ऐसे इंडिया से अ सोचने में मजबूर करते हैं देखिए दुनिया में क्या हो रहा है दुनिया क्या कर रही है तो साथियों आज हमको सोचना होगा कि ऐसे पढ़ाने से क्या ना पढ़ाना अच्छा है या हम सब मिल के आवाज उठाएं इस देश के एजुकेशन सिस्टम को प्रेयोक शील बनाने के लिए इस देश में अस्फलता को समान दिलाने के लिए क्योंकि जीतने के पहले हारना जरूरी है नहीं तो हार से इतना भय पैदा हो जाएगा कि जीतने की कोशिश भी नहीं करोगे यहां तक कि ट्राई नहीं करोगे इस देश में रिसर्च का एन्वाइरनमेंट डेवलप करने के लिए है इस स्थिती इतनी भी चितर है कम्प्यूटर में आज जो बुक स्कूल में पढ़ाई जा रही है वो टेक्नोलोजी तीन साल पहले आपसिलीट हो चुकी है लेकिन पुस्तक बदली नहीं गई है वर्ड को नहीं पता और पुस्तक नहीं बदली और इंजिनिरिंग कॉलेज के अंदर डेमों के लिए जो मशीन थी वो मशीन 20 साल और 50 साल पुरानी है बीसे जैसे कोर्स में जो व्यक्ति जिस कम्प्यूटर पे चला रहा है वो कम्प्यूटर 10 साल पुरान है यह बनेगा इंडिया इस तरीके से हम बनेगे सुपर पावर या इस तरीके से हम इंडिया से निकल के दुनिया में जहां जहां भी कोई अचीव करेगा उसको भारती मूल भारती मूल भारती मूल बोलके खुस होते रहेंगे अब भारती मूल नहीं भारत में टेलेंड पैदा करने होगा है इसके पर बच्चों को शस्त्र चलाना सिखाय जाता था, जहां बच्चों को जानवरों को पालना सिखाय जाता था, जहां बच्चों को अपना आनाज खुद उगाना सिखाय जाता था, जहां बच्चों को शास्त्र सिखाय जाते थे, जहां उनको मल्ली उद्धी सिखाय जाता था, जहां spiritual, intellectual, physical सारे aspect पे ध्यान दिया जाता था आज कुछ aspect नहीं बच्चा आपका बच्चा एक्जाम में क्या number लाया और मेरा बच्चा क्या number लाया ये इंडिया superpower नहीं बन सकता मेरी कड़वी सचाई सुन लिजे यदि इंडिया का education system ऐसा रहा हम कभी super power नहीं बन पाएंगे हम औसत कलरकों का देश बन के रह जाएंगे हम पूरी दुनिया के लोगों के लिए काम करेंगे और पूरी दुनिया हमको नौकर बना के रख लेगी जो entrepreneurs का देश था वो नौकरों का देश हो जाया यदि आप मेरी बात से सहमत है कि भारती education system को scrap करके practical education system जिसमें practical learning हो जिसमें intellectual जिसमें soulful जिसमें physical जिसमें अपने आप से एकांत में बात करना सिखाय जाए जिसमें खुद का short strength weakness opportunity threat जैसे analysis करना सिखाय जाए जिसमें listening पे जोर दिया जाए जिसमें प्रेक्टिकल प्रेक्टिकल और प्रेक्टिकल पे फोकस हो ऐसा education system में दिलाना है तो आपको इस वीडियो को share करना हुआ आपको इस वीडियो को इतनी बड़ी तादाद में share करना पड़ेगा जिससे कि स्कूल के टीचरों की college के professor की और शिक्षा मंत्रियों की इन सब की आखे खुल जाए आपको इसको भारत का top trending वीडियो बनाना पड़ेगा यदि आपको अपने बच्चों को बचाना है ने तो कल आपके माता पिताओने पर आपको अफसोस होगा क्योंकि आपके बच्चे पुछेंगे बड़ेयों के इससे अच्छा तो पापा नहीं पढ़ाते तो जादा अच्छा होता यदी मेरा craft इस स्कूल से लाएकल मंमी को भी करना था तो नहीं करवा्ते क्राफ्ट तो ज्यादा अच्छा होता यदि मेरी ड्राइंग मम्मी को बनानी थी तो नहीं बनवाते तो ज्यादा अच्छा होता ये दंच लेने के लिए तैयार हो जाईए ने तो मेरे चैनल पे इतने कमेंट करिए कि उन कमेंट्स की आवाज की गूंज से हम पूरे देश को हिला सकें साथियों यदि आपने अब तक उज्वल पाटनी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा आप से आगरा है कि अपने भीतर के इंसान को जिंदा रखने के लिए खुद को अपग्रेड करने के लिए लगतार ऐसे वीडियो आपको देखने होंगे और वो आपको इस चैनल पर मिलेंगे यदि आप बहुत व्यस्त है संभव है आप भूल जाए और बहुत कीमती वीडियो निकल जाए इसके लिए आपको बेल आइकन दवाना होगा जिससे की ये वीडियो आपको लगतार मिलते रहे और अंतिम चीज इतने कमेंट्स करिए कि पूरा देश हिल जाए और मैं यहां से आपको वदा करता हूँ मैं कमेंट्स को व्यक्तिगत रूप से देखूँगा मैं एक एक कमेंट्स को खुद देखूँगा और खुद रिप्लाई करूँगा और हो सकता है बहुत अच्छे कमेंट्स को मैं उपर पिन भी करूँ क्योंकि अब देश को बचाना है दोस्त अब अलग अलग सुतंता संग्राम हमको लड़ने है हम बहुत दुर्भागी साली है हम न तो सैनिक है जो सीमा पे कर दो सैनिक है जो सीमा है